Hello everyone, welcome to this video. और मेरा नाम है अमन त्रिवेदी और आप देख रहे हैं word power made easy by Aman Trivedi. और इस video सीरीज में हम लोग कवर करते हैं word power made easy की जो भी vocabulary है उसको हम लोग कवर करने की कोशिश करते हैं। और यहाँ पर हमने कवरेज कर ली है, सेशन आपके सेवन एट तक कवर हो चुका है हमारा। तो आज का जो video है इसमें हम लोग सेशन नाइन टेन कवर करेंगे, ठीक है। और I would say कि आप सारे लोग सारे वीडियोस देखते हुए चलिए, क्योंकि आप में से कई लोग पहला video देखते हैं और उसके बाद सीरीज कंप्लीट नहीं करते हैं। आप बहुत सारे लोग ये कंप्लेन अक्सर करते हैं टीचर्स से, सारे ही टीचर्स से ये कंप्लेन होती है, मैंने देखा है कि आप ये कंप्लेन करते हैं कि आप सर लोग, आप लोग सीरीज शुरू तो करते, खत्म नहीं करते। उसका खत्म ना करने का कारण यही होता है कि आप लोग भी आप लोग भी सीरीज शुरू तो करते हैं बट खट बट खत्म नहीं करते। तो आप लोग जो पहले वीडियोस होते हैं वो तो बहुत अच्छे से देखते हैं, उनको बहुत अच्छे से लेते हैं, बट फिर उसके आगे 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 धीरे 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 आप छोड़ते चलते हैं। और आप ये मान लीजिए अगर आप में से किसी को ऐसा लग रहा है कि ये वीडियोस यूजफुल नहीं है या वर्ड पावर यूजफुल नहीं है, भाई बहुत यूजफुल है। <clears throat> मतलब अगर कोई भी व्यक्ति vocabulary सीखने की शुरुआत कर रहा है तो उसके लिए ये सबसे इंपॉर्टेंट बुक है जो आप कवर जरूर ही कीजिए। तो इससे आपकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी डेवलप होगी, इसलिए इसको कवर करते हुए चलिए। इसके साथ साथ अनेक, इसी इसके साथ साथ RBE application पर मेरा नया कोर्स लॉन्च हो गया है। अगर आप में से किसी ने अभी तक परचेज नहीं किया है, आप लोग परचेज कर लीजिए। इस video इस कोर्स में हम लोग कंप्लीट इंग्लिश की कवरेज करेंगे। एसएससी के अलावा, SSC exams के साथ साथ अगर आप किसी भी जनरल कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप किसी भी जनरल कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें इंग्लिश आती है, तो आपको ये कोर्स मदद करने वाला है, ठीक है। तो इस कोर्स की कॉस्ट आपके सामने है फॉर फर्स्ट 1000 यूजर्स, तो आप इसको परचेज कर लीजिए। इस कोर्स में और इस समय अभी ऑफ भी चल रहा है, अगर आप CGL 10 कोड लगाते हैं तो आपको 10% ऑफ भी मिल जाएगा, तो 10% डिस्काउंट पे इस समय आप कोर्स खरीद सकते हैं। इस कोर्स में आपको रिकॉर्डेड वीडियोज मिलेंगे, रिकॉर्डेड वीडियोस के साथ साथ कुछ लाइव सेशंस भी कंडक्ट होंगे, <clears throat> सारी पीडीएफ्स मिलेंगी। कोर्स आपका 15 नवंबर से पहले पहले कंप्लीट हो जाएगा। इस कोर्स में कंप्लीट इंग्लिश की कवरेज होगी, चाहे फिर वो vocabulary हो, आपका ग्रामर हो, सारा पोर्शन हम लोग इस कोर्स में कवर करेंगे, ठीक है। तो इसको आप लोग जरूर से ज्वाइन कर लीजिए। इसके अलावा आप में से कई लोग बार बार क्वेरी कर रहे हैं कि आप में से कई लोग क्वेरी कर रहे हैं कि इस पीडीएफ के बारे में बहुत ज्यादा सवाल आ रहा है, तो पीडीएफ एप्लीकेशन पर अवेलेबल है, ये बात मैं पहले भी बता चुका हूं और अभी फिर बता रहा हूं। अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम पे सर्च करेंगे at the rate R B E underscore S, या फिर आप कमेंट डिस्क्रिप्शन या फिर कमेंट सेक्शन में भी टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां से ज्वाइन कर सकते हो। वहां से आपको सारे पीडीएफ्स एटसेट्रा सब वहां पे मिल जाता है, तो इसको जरूर से ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। और कई लोगों का क्वेरी था कि क्या जो ये हमारा कोर्स है, क्या इस कोर्स को हम लोग, कई लोगों का क्वेरी था कि क्या इस कोर्स को हम वेबसाइट से या फिर डेस्कटॉप से, पीसी से, लैपटॉप से एक्सेस कर सकते हैं। Yes, you can access the You can access the course on website as well, on laptop as well. आप लैपटॉप पे, डेस्कटॉप पे कहीं से भी कर सकते हो। R B E learning dot com ये वेबसाइट है, आप इसको, इस यू आर एल को ओपन कर सकते हैं, W W W dot R B E learning dot com ये वेबसाइट है। आप ओपन करेंगे तो इस तरीके से आपको होम पेज दिखेगा। यहाँ पे आपको शुभम सर का कोर्स दिखता है, यहाँ पे राधिका मैम का कोर्स दिखता है और यहाँ पे मेरा कोर्स दिख जाता है। आप इसमें व्यू डिटेल्स में जाके क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ से परचेज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको वर्ड पावर के फ्री वीडियोस मिल जाते हैं और उसके अलावा <clears throat> पेड कोर्स, आगे का कोर्स एक्सेस करने के लिए आप यहाँ पे परचेज कर सकते हैं। ठीक है, अब बात करेंगे कि पीडीएफ का कई लोगों का सवाल था, तो देखो कैसे पीडीएफ एक्सेस कर सकते हो, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बता देता हूं, इसके बाद आपका पीडीएफ का इशू सॉल्व हो जाएगा। देखो ये आपको एप्लीकेशन दिखता है, ये एप्लीकेशन का होम पेज दिखेगा, इसमें आप पेड क्लासेस पे क्लिक करिएगा। ठीक है, पेड क्लासेस पे क्लिक करेंगे तो उसमें आपको इंग्लिश के कोर्स का ऑप्शन मिलेगा, या, या फिर यहीं पर बैनर में आपको मेरे कोर्स का इस तरीके का बैनर दिखेगा आपको। ठीक है, उस बैनर पे आप क्लिक करोगे तो दो ऑप्शंस मिलेंगे, व्यू डिटेल्स और व्यू डेमो। आप व्यू डेमो पे क्लिक करेंगे तो आगे बढ़ेंगे, इसमें फिर आपको दो ऑप्शन आएगा, यहाँ पे रिकॉर्डेड और लाइव का। रिकॉर्डेड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पीडीएफ और इंग्लिश दो ऑप्शन है। आप इंग्लिश वाले पे क्लिक कर लीजिए। इंग्लिश पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके की पूरी सीरीज ओपन हो जाएगी। यहाँ पर फिर आप vocabulary वाले सेक्शन पे कवर करें, क्लिक करेंगे। vocabulary पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये word power made easy का सेक्शन फ्री है, तो ये आप ओपन हो जाएगा वहीं पर। ठीक है, यहाँ से आप video भी देख सकते हैं, पीडीएफ भी देख सकते हैं। video और पीडीएफ आप जो चाहें वो एक्सेस कर सकते हैं, उसको डाउनलोड कर सकते हैं। आपको प्रिंट आउट्स लेने हैं, आप प्रिंट आउट ले सकते हैं। कई लोगों का ये क्वेरी था कि प्रिंट आउट ले सकते हैं क्या इसका, तो इस तरीके से आप इन्हें एक्सेस कर सकते हैं और प्रिंट आउट वगैरह जो आप चाहें वो ले सकते हैं। ठीक है, तो आई थिंक ये अभी कई लोगों का बार बार कमेंट आ रहा था कि ये पीडीएफ कैसे एक्सेस करें, आपने क्या कर रखा है। ठीक है, बाकी <clears throat> मैं कोशिश करेंगे कि हम कि इसको इन पीडीएफ्स को फ्री कोर्सेज में, स्टडी मटेरियल में या फिर ई बुक्स में किसी एक सेक्शन में डलवा देंगे, तो आपको और आसानी से इसको एक्सेस हो जाएगा। ठीक है, चलो अब बात कर रहे थे हम लोग how to talk about practitioners के बारे में, तो उसी में आगे बढ़ते हैं। अगला जो हमारा प्रैक्टिशनर आता है वो आता है ऑस्टियन। ठीक है, ऑस्टियन का मतलब होता है बोन। ठीक है, और पैथोज, पैथोज का रूट वर्ड है, पैथोज का मीनिंग मैंने पहले भी बताया आपको क्या होता है। पैथोज का मीनिंग सफरिंग और डिसीज। पैथोज का अर्थ होता है सफरिंग या फिर डिसीज। तो वर्ड बनता है आपका ऑस्टियोपैथ। तो पैथ मतलब हो गया आपका सफरिंग या डिसीज, ऑस्टियो मतलब बोन, तो ऑस्टियोपैथ कॉमन नाउन है आपका, और मीनिंग हो जाता है एक ऐसा therapist who manipulates the skeleton and muscles, एक ऐसा थेरेपिस्ट जो स्केलेटन या फिर मसल्स को मैनिपुलेट करता है और आपकी इनको ठीक करता है, उसे कहते हैं ऑस्टियोपैथ। ठीक है, और इसी में यदि हम वाई लगा देंगे तो ऑस्टियोपैथी बन जाएगा, और ऑस्टियोपैथी किसे क्या हो जाएगा, ऑस्टियोपैथी एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो जाएगा, वो इस पूरे सब्जेक्ट को कहा जाएगा ऑस्टियोपैथी। ठीक है, तो किसी भी तरीके की इंजरी वगैरह को ट्रीट करने का काम करता है ऑस्टियोपैथ।
ठीक है, नेक्स्ट इसी से बनाया, जैसे मैंने बताया वाई लगा देंगे तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन बन जाएगा, वर्ड बन जाएगा आपका ऑस्टियोपैथी। मीनिंग हो जाता है therapy that is based on the assumption that restoring health is best accomplished by manipulating the skeleton and muscles. तो ऑस्टियोपैथी एक तरीके की थेरेपी है जिस जो कि इसमें बिलीव करता है कि आपको स्केलेटन या मसल्स को मैनिपुलेट करके आपकी चोट को दूर किया जाता है। ऐसे समझ लो। देखिए आपका डॉक्टर होता है एक तो जो प्लास्टर वगैरह करता है, ऑस्टियोपैथ क्या करता है, जिस तरीके से इसमें ये मसल ठीक कर रहा है इसी प्रकार आदमी को लेट के मसाज वगैरह करके आपकी किसी प्रकार की इंजरी या फिर चोट को दूर करता है। तो इस पूरी साइंस को, इस पूरे सब्जेक्ट को कहते हैं ऑस्टियोपैथी। और ऑस्टियोपैथ वो व्यक्ति हो गया जो इस तरीके से आपकी चोट वगैरह को दूर करता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट आता है हमारा osteopathy involves massage and manipulation of the bones and joint. जैसा मैंने बताया मसाज वगैरह करके आपकी ऑस्टियोपैथी से आपके जो भी बोन्स या फिर जॉइंट में, जॉइंट्स में चोट होती है वो ठीक करता है। ठीक है, अब देखिए अगला है कायर। कायर का मतलब हो जाता है हैंड और पॉस या फिर Podos का मतलब हो जाता है फुट। ठीक है, अब वर्ड बनता है आपका कायरोपॉडिस्ट। आईएसटी पहले सेशन से मैं बताता चला आ रहा हूं, आईएसटी मतलब हो जाता है एक्सपर्ट, ठीक है, और पॉड मतलब फुट, कायरो मतलब हैंड। तो कायरोपॉडिस्ट का मतलब हो गया a specialist in care of the feet. ऐसे स्पेशलिस्ट को कहते हैं जो पैरों की मसाज करता है, पैरों का हाथों से, जैसे जिस जैसे इस फोटो में ये हाथ से पैर का मसाज वगैरह कर रहा है, फुट का ट्रीटमेंट कर रहा है। तो ऐसा स्पेशलिस्ट जो पैरों के फुट के, यानी फुट मतलब पैर का स्पेशलिस्ट है, उसकी केयर करता है हाथ से, उसे कायरोपॉडिस्ट कहते हैं। ठीक है, तो कायरोपॉडिस्ट मतलब समझ में आ गया, कायरोपॉडिस्ट हो जाता है आपका स्पेशलिस्ट जो कि पैरों की केयर करता है हाथों से, इस तरीके से। ठीक है, और Podos मतलब हो जाता है फुट, इसी से वर्ड बनता है आपका पेडिक्योर। ठीक है, तो पेडिक्योर क्या होता है सारी महिलाएं जानती होंगी, फुट का जो जिस तरीके से आपका केयर करते हैं या ब्यूटिफिकेशन करते हैं, हाइजीन मेंटेन करते हैं, दैट इज कॉल्ड पेडिक्योर। और मैन होता है आपका, मैन होता है हाथ, तो हाथ के लिए आता है, तो मैनुअल, जैसे मैनुअल मतलब जो भी हाथ से काम हो रहा है, मैनुअल काम हो रहा है, तो उसी से आता है मैनिक्योर। मैनिक्योर मतलब हाथों को सुंदर बनाने की जो कला है उसे मैनिक्योर कहते हैं। पेडिक्योर पैरों फुट को सुंदर बनाने की कला। So a foot massage by a trained chiropodist is sure to put the spring back into your step and treatment starts at euro 15. तो फुट मसाज से जो आपका ट्रीटमेंट करता है फुट वगैरह का, दैट इज कॉल्ड कायरोपोडिस्ट। ठीक है, नेक्स्ट आता है अगेन कायर से ही वर्ड है आपका हैंड, मैंने बताया, इसी से वर्ड बनता है कायरोप्रैक्टिक, ठीक है। कायरोप्रैक्टिक नाउन है, ठीक है। कायरो मतलब हैंड, प्रैक्टिक मतलब प्रैक्टिस करना, तो कायरोप्रैक्टिक हो जाता है maintenance of integrity, maintenance of integrity of the nervous system by manipulation and massage. देखिए हमने यहाँ आज के सेशन में जितने भी वर्ड्स पढ़े वो सारे के सारे एक तरीके की मसाजिंग टेक्निक्स हैं, मसाज वगैरह से ही वो ठीक करता है। अच्छा मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, <clears throat> क्वेश्चन है आज का, जब मसाज की हम बात कर ही रहे हैं तो जो व्यक्ति मसाज करता है, जो व्यक्ति मसाज करता है, मसाज करने वाले को क्या करते हैं कहते हैं, ठीक है। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में आपसे पूछा जा सकता है, मसाज करने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं, कमेंट्स में बताना। और हिंट मैं दे देता हूं, जिन लोगों ने भी फ्रेंड्स देखा होगा, अगेन मैं फ्रेंड्स का आपको रेफरेंस दे रहा हूं, जिन भी लोगों ने फ्रेंड्स देखा होगा, फ्रेंड्स में एक कैरेक्टर है फीबी, फीबी का जो फीबी बुफे, फीबी बुफे का जो कैरेक्टर है वो स्टार्टिंग के एपिसोड्स में वही काम करता है, मैं नाम नहीं ले, मैं नाम लेने वाला था, तो वो वही काम करता है। तो बताइएगा फीबी क्या करती थी, ठीक है, उसके प्रोफेशन को आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मसाज करने वाले को क्या कहते हैं कमेंट्स में बताइएगा। और एक और जो आज की तारीख में बहुत ही फेमस सीरियल है, स्टार प्लस पे, कोई बहुत फेमस, स्टार प्लस पे शायद आता है, कोई बहुत फेमस है, अनुपमा शायद, तो अनुपमा में भी शायद ऐसा कुछ रेफरेंस था, मतलब मेरे को स्टूडेंट ने एक बताया था एक बार। तो खैर मसाज आपको समझ में आ गया। मसाज का आप मुझे बताइएगा, जो मसाज करता है उस व्यक्ति को क्या कहते हैं, कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और उसकी स्पेलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, तो जो लोगों को नहीं पता हो कमेंट्स में देखना, अगर लोगों ने जवाब दिया है क्या, मैं भी रिप्लाई कर दूंगा। और स्पेलिंग उसकी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो स्पेलिंग पे भी ध्यान देंगे, ठीक है। तो हम आज के जिस सेशन में जितनी भी बात अभी तक की है वो सारे मसाज की टेक्निक्स है। पहला था ऑस्टियोपैथ, जो बोन्स का मसाज करके ट्रीटमेंट करता है। उसके बाद आया कायरो कायरोपॉडिस्ट, जो फुट मसाज से फुट का ट्रीटमेंट करता है। और कायरोप्रैक्टिक हो गया जो नर्वस सिस्टम को ठीक कर रहा है बाय द मसाज और मैनिपुलेशन। तो इस तरीके से कायरो मतलब हाथ, तो हाथ से मसाज के सेंस में आ रहा है ये, तो नर्वस सिस्टम को ठीक करता है जो जिस मसाज वगैरह से, दैट इज कॉल्ड कायरोप्रैक्टिक, ठीक है। अगेन कायर तो इसी से आ जाता है, कायर मतलब हैंड, और मैनसी, मैनसी का मतलब हो जाता है आपका फोरटेलिंग या फिर प्रेडिक्शन, अर्थात मैनसी फोरटेलिंग या फिर प्रेडिक्शन मतलब एक तरीके से भविष्य बताना, ठीक है। फोरटेलिंग या फिर प्रेडिक्शन मतलब होता है भविष्य बताने का काम करता है। तो कायरोमैंसी क्या हो जाता है, कायरोमैंसी हो जाता है आपका पाम रीडिंग, जिसे आप पामिस्ट्री भी कहते हैं। पामिस्ट्री हस्तरेखा विज्ञान को कहेंगे, पामिस्ट्री विज्ञान नहीं है कोई है, बट हाँ पामिस्ट्री हस्तरेखा जो स्टडी करते हैं उसको पामिस्ट्री कहते हैं, और कायरोमैंसी पाम रीडिंग को कहते हैं। और हाथ दिखाते हो ना कि हाथ दिखाओ मेरी नौकरी कब लगेगी, लड़का कब होगा, शादी कब होगी, इसी को कहते हैं कायरोमैंसी, ठीक है। और सी वाई लगता है तो ये हमारा क्या बन जाता है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन बन जाता है। देखिए मैं जब सफिक्स बता रहा हूं तो बहुत ध्यान से समझेंगे, उससे आपका ना उस अगर आप सफिक्स अच्छे से समझ लोगे तो फिर आपको क्वेश्चंस को करने में बहुत आराम रहेगा।
ठीक है, मैंसी मतलब मैंने आपको बताया भविष्य, और कायरोमैंसी अगर सी वाई लग रहा है तो ये बन जाता है हमारा क्या, एब्स्ट्रैक्ट नाउन, ठीक है। और इसी में अगर <clears throat> सी वाई हटा के ई आर लग जाता है कायरोमैंसर, तो फिर हमारा ये बन जाता है कॉमन नाउन, ठीक है। कायरोमैंसर मतलब हो जाता है वन हु रीड्स पाम, जो कि हाथ पढ़ता है, हाथ की रेखाओं को पढ़ता है, उसे हम कायरोमैंसर कहते हैं, ठीक है। Of all divination practices, palm reading, also known as chiromancy or palmistry, is one of the most highly regarded. ठीक है, सो कायरो कायरोमैंसी मतलब हो गया जो हाथों को, हाँ, हस्तरेखा विज्ञान हाथों को, रेखाओं को पढ़ता है और उसे भविष्य बताता है, और कायरोमैंसर उस व्यक्ति को कहेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब okto मतलब क्या हो जाता है, okto और मीनिंग होता है एट, okto मतलब हो जाता है आठ, और पॉस या फिर Podos का मतलब हो जाता है फुट। तो ऑक्टोपस, ऑक्टोपस का मतलब हो गया the eight armed sea creature, जिसके आठ हाथ होते हैं, ऐसे सी क्रीचर को हम ऑक्टोपस कहते हैं। तो ये हमारा ऑक्टोपस हो गया, ठीक है। इसी से अगला वर्ड आता है हमारा प्लेटिस। प्लेटिस मतलब होता है फ्लैट या फिर बोर्ड। तो अ फुट, Podos मतलब फुट हो गया, तो प्लेटिपस, प्लेटी मतलब फ्लैट और पस मतलब फुट। तो इसका फुट देखिए आप, ये कैसा है, फ्लैट है। तो प्लेटिपस मतलब हो जाता है आपका small densely furred aquatic monotreme of Australia and Tasmania having a bowed bill and tail and webbed feet. तो बेसिकली आप इसको ऐसा समझिए, ये एक तरीके का जानवर है प्लेटिपस, इसे हम कहते हैं एक्वाटिक जानवर है, यानी कि आपका समंदर में पाया जाता है, ठीक है। तो प्लेटिपस गूगल कर लीजिएगा इसको, और इसको देख लेंगे वीडियोस वगैरह में तो ध्यान रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है Podos से हमारा आता है वर्ड फुट, और I U M, I U M मतलब हो जाता है प्लेस, ठीक है। तो वर्ड आता है हमारा पोडियम। पोडियम का मतलब हो जाता है स्पीकर्स प्लेटफॉर्म। ये जो मशीन है हमारी, मशीन कह रहा हूँ, <laughs> इसको हम लोग पोडियम कहते हैं, कहते हैं ना पोडियम पे जाके बोलना है। तो इस तरीके का आपने अक्सर देखा होगा, कभी प्रधानमंत्री मोदी अक्सर बोलते हैं तो उसे पोडियम कहेंगे, या फिर स्कूलों में कॉलेज में भी होता है जहाँ से आप स्पीच वगैरह देते हैं, that is also called podium. क्यों कहते हैं पोडियम? क्योंकि पॉड मतलब होता है फुट, तो पोडियम क्योंकि हम इस पे पैर रखते हैं इसलिए पोडियम हो गया। स्पीकर्स प्लेटफॉर्म, इस पे वो बोलता है। So she was introduced and step stepped up to the podium. तो पोडियम आप समझ में आ गया क्या होता है पोडियम। नेक्स्ट आता है हमारा गमनोस। इसको बहुत ध्यान से समझिएगा जरा, ठीक है, क्योंकि जो अर्थ हम समझते हैं उससे थोड़ा अलग मीनिंग है अगर आप इसको एक्चुअली में जाएँगे तो, ठीक है। रूट वर्ड होता है हमारा गमनोस, और I U M, I U M मतलब हो जाता है प्लेस, ठीक है, जैसे पोडियम, पॉड मतलब फुट रखने वाला प्लेस, तो जहाँ से बोलते हैं उसको कह दिया। अब वर्ड आता है हमारा जिम्नेशियम, ठीक है, जिम्नेशियम जिसे हम इन शॉर्ट हम जिम भी कहते हैं, ठीक है।
अब जब हम मैं जिम बोलता हूं तो आपके दिमाग में क्या पिक्चर आती है? आपके दिमाग में यही पिक्चर आती है। जिम मतलब वो जगह जहां पर हम एक्सरसाइज करते हैं, वर्कआउट करते हैं, मेहनत करते हैं, दैट इज कॉल्ड आपका जिम्नेशियम या फिर जिम। सो अ रूम और building equipped for gymnastics, games and other physical exercise is called आपका जिम। ठीक, अब इसको समझते हैं जरा क्या होता है, जिसका एक्चुअल मीनिंग क्या था और ये ट्रांसलेट होते होते कैसे आ गया, क्योंकि गमनोस का जो रूट वर्ड का मीनिंग बताया वो मैंने आपको नेकेड बताया। देखिए मीनिंग होता है the history of gymnasium dates back to the ancient Greece where the literal meaning of Greek word gymnasium was school for naked exercise. तो एक्चुअली में जो जिम्नेशियम जो वर्ड है वो आपका एक ग्रीक वर्ड है, ठीक है। पहले ही वीडियोस में मैंने आपको बताया था इंग्लिश जो है बहुत सारे अलग अलग भाषाओं का मिक्सचर है, कॉकटेल है। तो ये ग्रीक रूट वर्ड से आता है जिम्नेशियम हमारा। और जिम्नेशियम का जो ग्रीक, एंशिएंट ग्रीक में मीनिंग होता था वो ये होता था ऐसा school which is for naked exercise, जहां पे नेकेड एक्सरसाइज कर सकते हैं, दैट इज कॉल्ड जिम्नेशियम। अब जिम्नेशियम जो टर्म यूरोपियन लैंग्वेजेस में आया, ये जब वर्ड यूरोपियन लैंग्वेजेस में अडॉप्ट किया गया तो इसका अर्थ निकला for a secondary school that prepares students for higher education at a university. तो फिर यूरोपियन लैंग्वेजेस में इसका अर्थ निकला एक ऐसा स्कूल जो कि हायर स्टडी के लिए बच्चों को तैयार करता है, ठीक है। बट अब वो ट्रांसफॉर्म होते होते जिम्नेशियम का जिम हो गया और अब उसके मीनिंग अलग हो चुके हैं। तो ये बात मैंने पहले की भी वीडियोस में बताई है आपको कि चीज़ें जो हैं वो ट्रांसफॉर्म होती रहती हैं, धीरे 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 बदलती हैं और फिर वो जिस रूप में थी और उस रूप से किसी अलग रूप में ही चली जाती हैं, ठीक है। जैसे मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया था वो कि पीपी से पप्पू और क्या नाम हो गया था, तो वो वही चीज़ है कि आपकी कोई भी बात है वो धीरे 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 ट्रांसलेट होते होते अलग फॉर्म में आ जाती है, ठीक है। अगला है वर्ड हमारा स्टेडिया। स्टेडिया जो है इसका मतलब होता है ग्रीन वर्ड, ठीक है, और आई यू एम मतलब हो जाता है प्लेस, तो वर्ड बनता है आपका स्टेडियम, ठीक है। जैसे कानपुर में है green park stadium, Feroz Shah Kotla stadium, Chinnaswamy stadium, Dharamshala stadium, Kotla, Mohali stadium. तो स्टेडियम एक लार्ज स्ट्रक्चर को कहते हैं फॉर ओपन एयर स्पोर्ट्स और एंटरटेनमेंट्स। तो जैसे ये आपका क्रिकेट का जो ग्राउंड होता है ये स्टेडियम कहलाता है क्योंकि वो ओपन एयर ग्राउंड है। ओपन एयर जो स्पोर्ट्स होते हैं उनमें जो उनको हम कहते हैं स्टेडियम। तो स्टेडिया मतलब ग्रीन वर्ड और आई यू एम मतलब प्लेस, तो दैट इज कॉल्ड स्टेडियम, ठीक है। अब देखिए इसे आगे वर्ड बनता है ऑडिटोरियस। ऑडिटोरियस मतलब ये वर्ड आ रहा है ऑडी, ठीक है, ऑडिबल, जैसे मैं बोलता हूँ ना ऑडिबल, तो ऑडिबल से ऑडी आया, ऑडिटोरियस मतलब होता है रिलेटेड टू हियरिंग, सुनने से संबंधित है।
और आईयूएम का अर्थ मैं आपको अभी बता रहा हूं, कई बार हम लोगों ने पढ़ा क्या होता है, प्लेस। तो ऑडिटोरियम, तो ऑडिटोरियम, ऑडिट मतलब हो गया आपका सुनना और आईयूएम मतलब हो गया आपका प्लेस। तो ऑडिटोरियम किसे कहते हैं? The area of a theatre और concert hall where the audience sits. तो जैसे आप कॉमिक शोज देखते हैं या कुछ भी थिएटर देखते हैं तो इसको हम कहते हैं ऑडिटोरियम, जहां पे क्लोज्ड स्पेस है, कॉन्सर्ट हॉल होता है जहां पे हम सब बैठते हैं, कोई प्रोग्राम वगैरह देखते हैं। सो दैट इज कॉल्ड आपका ऑडिटोरियम। ठीक, अगेन पॉस मतलब फुट हो जाता है, ट्राई, ट्राई मतलब थ्री, ठीक है, और आ, इसी से वर्ड बन गया ट्राईपॉड। ट्राई मतलब तीन, पॉड मतलब फुट, ऐसा ट्राईपॉड मतलब ऐसी मशीन जिसके तीन फुट हो, तो ट्राईपॉड किसे कहेंगे? A three legged rack used for support. तो इस तरह आजकल tripod is known to everybody, हर कोई टिकटॉकर है, हर कोई रील बना रहा है। सो इस तरीके की मशीन को हम ट्राईपॉड कहते हैं। एस्पेरेंट्स में भी ट्राईपॉड बोलता है कि हमारा ट्राईपॉड है, तीन दोस्तों का समूह है, तो दैट इज कॉल्ड ट्राईपॉड। ठीक है, make sure the tripod is stable. तो ट्राईपॉड आप सभी को अच्छे से पता है। अगर अगला वर्ड होता है पॉस या फिर Podos मतलब होता है फुट। तो वर्ड आया पोडियाट्रिस्ट, आईएसटी मतलब एक्सपर्ट, ठीक है, और पॉड मतलब फुट। तो पोडियाट्रिस्ट मतलब हो गया specialist in care for the feet, जो पैरों की केयर करने में बहुत ही स्पेशलिस्ट है, दैट इज कॉल्ड पोडियाट्रिस्ट। ठीक है, while only a podiatrist can give you a fully accurate analysis of a foot type, you can evaluate yourself at home too. तो पोडियाट्रिस्ट मतलब हो गया आपका जो फुट की स्पेशल केयर करता है, दैट इज कॉल्ड आपका पोडियाट्रिस्ट। कायरोपोडिस्ट क्या था? जो हाथों से फुट की केयर करता है। ठीक है, अगला वर्ड आता है हमारा graphein. तो graphein मतलब हो जाता है टू राइट, लिखना। graphein मतलब टू लिखना। और लोगोस मतलब क्या हो जाता है? साइंस। ठीक है, लोगोस मतलब हो जाता है साइंस। तो वर्ड आया हमारा ग्राफोलॉजिस्ट या फिर वर्ड आया हमारा ग्राफोलॉजी। तो ग्राफोलॉजी किसे कह देंगे? लिखने का विज्ञान। अब ग्राफोलॉजी लिखने का विज्ञान नहीं होता है, मैंने कहा आपको रूट वर्ड जो है वो ट्रांसफॉर्म होते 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 अदर सेंस में आ जाता है। <clears throat> सो ग्राफोलॉजी कहलाता है स्टडी ऑफ हैंडराइटिंग। जो व्यक्ति हैंडराइटिंग को स्टडी करके बताता है कि इसका नेचर कैसा होगा, जैसे ये साइन बना है तो ग्राफोलॉजिस्ट बताएगा अच्छा यहाँ पर ऐसा है तो ये लैक सिंपैथी करता है, ऐसा है तो पावर के लिए बहुत ज़्यादा भूखा है, इस तरीके से बना रहा है मतलब हॉलो है, यहाँ से बना रहा है तो बहुत ही लाइटनिंग स्पीड क्विक थिंकिंग है, इस तरीके से बना रहा है तो एक्यूट एनालिटिकल थिंकिंग, बहुत ही शार्प माइंड है, ठीक है, इस तरीके से बना रहा है तो बहुत ज़्यादा पावर के लिए तड़पता है, कॉन्फ्लिक्टिंग टेंडेंसीज हैं, सारी बातें खुद कॉन्फ्लिक्टिंग कर रहा है। तो ग्राफोलॉजी करता है जो सिग्नेचर वगैरह को स्टडी करके बताता है कि इसकी हैंडराइटिंग की, इसके मतलब वो जैसे मान लीजिए मैं साइन कर रहा हूँ अपना, ठीक है, तो अब वो मेरे सिग्नेचर को स्टडी करके बताएगा कि इसका बिहेवियर कैसा होगा, इसका नेचर कैसा होगा, दैट इज कॉल्ड ग्राफोलॉजी। ठीक है।
और ग्राफोलॉजिस्ट, I S T लग जाता है तो एक्सपर्ट हो जाता है, तो ग्राफोलॉजिस्ट हो जाता है वो व्यक्ति जो ग्राफोलॉजी को स्टडी करता है, यानी कि लोगों की हैंडराइटिंग स्टडी कर रहा है, ठीक है। From the information graphologist constructs a character portrait. तो मैंने आपको बताया वो कैरेक्टर को पोर्ट्रे करता है, बताता है कि उसका नेचर, उसका व्यक्तित्व कैसा होगा, पर्सनैलिटी कैसा होगा, दैट इज कॉल्ड आपका ग्राफोलॉजिस्ट, ठीक है। और ग्राफोलॉजिकल सी ए लग जाता है तो वो एडजेक्टिव बन जाता है ग्राफोलॉजिकल। इसी से अगला वर्ड है graphein मतलब लिख, और वर्ड है kallos. तो kallos मतलब हो जाता है ब्यूटी, ठीक है। तो वर्ड बना कैलीग्राफर, ई आर मतलब ई आर अगर किसी में लगेगा तो वो बनता है कॉमन नाउन, ठीक है। और वाई लगेगा तो क्या बनेगा, एब्स्ट्रैक्ट नाउन। इनको बहुत ध्यान से समझिए, क्योंकि अगर ये समझ लिया ना तो आपको ये पहचानने में कभी समस्या नहीं होगी कि ये वर्ड आपका क्या है, कॉमन नाउन है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, क्या है। तो कैलीग्राफर कहते हैं उस व्यक्ति को जो कैलीग्राफी को प्रैक्टिस करता है, ठीक है। और कैलीग्राफी कहते हैं वो जो ब्यूटीफुल हैंडराइटिंग लिखता है, जैसे ये वर्ड लिखा हुआ है तो बहुत ही सुंदर हैंडराइटिंग में, आप वीडियोस देखे होंगे, रील्स वगैरह में अक्सर आता है कि बहुत सुंदर हैंडराइटिंग में लिखेंगे। जैसे मान लो एक कोई भी शब्द है उसको बहुत ही बना बना के लिखेगा, हैंड लिखना है तो बहुत बना बना के सुंदर तरीके से लिखता है, उसे कहते हैं calligraphy. It's art of beautiful handwriting, सुंदर लेखन की जो कला है दैट इज कॉल्ड आपका कैलीग्राफी। और कैलीग्राफर वो व्यक्ति हो गया जो बहुत ही अच्छा लिखता है, सुंदर लिखता है, दैट इज कॉल्ड कैलीग्राफर, ठीक है, क्लियर। कैलीग्राफिक आईसी लग जाएगा इसी में तो वो एडजेक्टिव बन जाएगा, वर्ड हो जाता है कैलीग्राफिक, ठीक। अब दूसरा रूट वर्ड आता है हमारा कैकोस। कैकोस मतलब हो जाता है बैड, खराब, ठीक। तो graphein मतलब लिखना, तो कैको मतलब खराब, ग्राफी मतलब लिखना, तो कैकोग्राफी अगेन ये क्या हुआ, एब्स्ट्रैक्ट नाउन, क्योंकि वाई आ रहा है एंड में, ठीक है। तो कैकोग्राफी किसे कहते हैं, गंदी हैंडराइटिंग, खराब हैंडराइटिंग लिखने को हम कहते हैं कैकोग्राफी, ठीक है। जैसे यहाँ पर इसने गंदी हैंडराइटिंग लिखी हुई है तो दिस इज कॉल्ड कैकोग्राफी, गंदी हैंडराइटिंग लिखने को कैकोग्राफी कहते हैं, ठीक है। और इसी का अगर मुझे कॉमन नाउन बनाना है तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा इसका कॉमन नाउन कैसे बनेगा, कॉमन नाउन बताइएगा मुझे और इसका एडजेक्टिव बताइएगा, इसका कॉमन नाउन कैसे बनेगा और इसका एडजेक्टिव कैसे बनेगा, कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर से बताइए, ठीक है। देखिए graphein मतलब लिखना, कार्डिया मतलब हार्ट, तो ये वर्ड हम लोग कार्डियोग्राफी वाले video में भी पढ़ा था। तो कार्डियो मतलब हार्ट, ग्राफ मतलब लिखना, तो कार्डियोग्राफ वो मेडिकल इंस्ट्रूमेंट होता है जो इस तरीके से हार्ट बीट को रिकॉर्ड करता है कि इसका हार्ट किस तरीके से चल रहा है, तो that is called cardiograph, medical instrument that records electric currents associated with contractions of the heart, ठीक है। तो the cardiograph records the heart beat, ठीक।
Graphein मतलब होता है लिखना, फोटोज मतलब हो जाता है लाइट, ठीक है। तो वर्ड बनता है हमारा फोटोग्राफ। ग्राफ मतलब लिखना, फोटो मतलब लाइट। अब ल-, अब देखो मैं कह रहा हूं अगेन, आप इस बात को ध्यान से गांठ मान लो कि रूट वर्ड का मतलब ये नहीं हो जाएगा कि एकदम यही मीनिंग है, फोटो मतलब लाइट, ग्राफ मतलब लिखना, मतलब लाइट का लिखना। अरे भाई लाइट का लिखना किस तरीके से? A picture of a person or scene in the form of a print or transparent slide, ठीक है। फोटोग्राफ हम फोटो को कहते हैं, जिसको आप आम बोलचाल की भाषा में फोटो कहते हैं। फोटोग्राफ क्यों है? क्योंकि वो क्या करता है, कैमरा जो रोशनी है उसको कैद करता है कैमरे में और फिर उस तरीके से एक पिक्चर बनती है। तो फोटोग्राफ किसे कहेंगे? I wish I had a photograph of Thomas, ठीक है। सो फोटोग्राफ आप सभी को अच्छे से पता है, उसको बताने की जरूरत नहीं है। Graphein मतलब मैंने बताया लिखना, और फोन मतलब हो जाता है साउंड, आवाज, ठीक है। तो वर्ड बना हमारा फोनोग्राफ। फोनो मतलब हो गया आपका साउंड, ग्राफ मतलब लिखना। तो machine which is machine in which rotating records cause a stylus to vibrate and the vibrations are amplified acoustically और इलेक्ट्रॉनिकली, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर रिकॉर्ड जो है ये चल रहा है, तो इससे हम कहेंगे फोनोग्राफ, ठीक है। एक तरीके की मशीन जो कि रिकॉर्ड को स्टाइलस इसके ऊपर रखा रहता है और आवाज आती है। पुराने जमाने में ये काफी चलते थे, ये रिकॉर्ड रख जाता था, इसके ऊपर एक मशीन, एक स्टाइलस रख जाता था और ये आवाज निकालता था। तो क्यों इसमें क्यों गया? क्योंकि वो एक तरीके से स्टाइलस है। स्टाइलस किसको बोलते हैं? जिससे लिखा जाता है, जैसे पेन इसको स्टाइलस को बोल सकते हैं। क्योंकि स्टाइलस वो उसके ऊपर घूमता था तो वो एक तरीके से लिख रहा है और वो उससे आवाज निकाल रहा है, तो उसमें लिखा हुआ है गाना और उसको आवाज में तब्दील कर रहा है, तो इसीलिए इसे फोनोग्राफ कहा गया, ठीक है। फोनोग्राफ इस, इसको कहते हैं, आप इसको दिमाग में ऐसे रखिए बस, ठीक है। Music will be played on a phonograph. हाँ, आप में से कितने लोगों ने राजी देखी है? एक फिल्म थी राजी, जिसमें आलिया भट्ट का किरदार है और आलिया भट्ट का किरदार जो है वो जासूस बना है। पाकिस्तान में वो एक सज्जन से एक शादी कर लेती है और फिर वहाँ से वो मैसेज भेजती है। तो इस तरीके का इंस्ट्रूमेंट उसमें दिखाया है जिससे वो टेलीग्राफ करती है। ग्राफ मतलब लिखना और tele मतलब डिस्टेंस, यानी दूर से लिख देना। तो इस मशीन में आप यहाँ से टाइप करते थे और जहाँ भी आप मैसेज भेजना चाहते हो वो फटाफट पहुँच जाता था। तो उसी से वर्ड बन गया टेलीग्राफ। और आज की तारीख में जिसको मैं ज्वाइन करने को बोलता हूँ वो वर्ड क्या है? टेलीग्राम। क्योंकि tele मतलब दूर और ग्राम मतलब भी लिखने के सेंस में आ जाता है, तो आप बहुत दूर से अपने मैसेज को लिख सकते हैं। That is called telegraph. So apparatus used to communicate at a distance over a wire. एक वायर से आप किसी भी बात को कन्वे कर सकते थे, लिख सकते थे, that is called telegraph. Raazi film में आलिया भट्ट इसको मैनुअली क्रिएट करती है और उससे मैसेज कन्वे करती है इंडिया में, अगर आप लोगों ने देखा हो तो, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट, graphein मतलब टू राइट और bios मतलब लाइफ, ठीक है। तो वर्ड हमारा क्या बना, बायोग्राफी। बायो मतलब लाइफ, ग्राफी मतलब लिखना। तो बायोग्राफी किसे कहते हैं? An account of the series of events making up a person's life. किसी के जीवन के बारे में जो कंप्लीट, अ, जो अकाउंट है पूरा उसके जीवन की जीवनी है जी, उसको कहते हैं बायोग्राफी। तो बायोग्राफी किसे कह सकते हैं आप, जिसे हिंदी में जीवनी कहते हैं, that is called आपका बायोग्राफी, कि उसकी सचिन की बायोग्राफी है ये, ठीक है। अच्छा, कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा सचिन की, अ, बायोग्राफी का नाम क्या है, ठीक है, what is the name of Sachin की बायोग्राफी क्या है, ठीक है। और इसी से वर्ड बन जाता है आपका ऑटो बायोग्राफी। तो ग्राफी मतलब लिखना, बायो मतलब लाइफ और ऑटो मतलब सेल्फ। अपने जीवन के बारे में लिखना, यदि आप अपने जीवन के बारे में लिख रहे हैं तो उसे ऑटोबायोग्राफी कहते हैं, ठीक है। जैसे महात्मा गांधी की जो ऑटोबायोग्राफी है उसका नाम है माई एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रुथ, ठीक है। ये महात्मा गांधी की ऑटोबायोग्राफी है, इन्होंने खुद लिखी है अपने जीवन के, इन इसमें वर्णन इन्होंने किया हुआ। अगर नहीं पढ़ी है तो पढ़िएगा, अच्छी किताब है। Nelson Mandela is the subject of the new biography, ठीक है। सो बायोग्राफी किसी के जीवन की कोई किताब है, दैट इज कॉल्ड बायोग्राफी, और यदि वो किताब आपने स्वयं लिखी है तो उसे हम ऑटोबायोग्राफी कहते हैं, ठीक। <clears throat> अगला वर्ड आता है geras. geras मतलब हो जाता है ओल्ड एज, इसी से वर्ड बना जेरियाट्रिशियन। तो सीएन मतलब एक्सपर्ट, जेरियाट्रिक मतलब हो गया आपका ओल्ड एज। तो जेरियाट्रिशियन हो गया स्पेशलिस्ट इन जेरेंटोलॉजी, यानी कि जो बूढ़े लोग में, जेरेंटोलॉजी क्या है, जो branch of medical science that deals with the disease and problems of specifically old people. तो बूढ़े लोगों की समस्याओं को जो ट्रीट करता है, उनकी समस्याओं को जो ट्रीट करता है, उसमें जो स्पेशलिस्ट है उसे जेरियाट्रिशियन कहेंगे। और जेरेंटोलॉजी हो जाता है जो बूढ़े लोगों की बीमारी है उसको स्टडी करता है। कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि रूल बाय ओल्ड पीपल को क्या कहते हैं। रूट वर्ड आपको पता है, और रूल करने के लिए जो रूट वर्ड आता है वो आता है क्रेसी। अब मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि रूल बाय ओल्ड पीपल क्या कहलाता है, ठीक है। कमेंट में बताइएगा जरूर, मैं कमेंट चेक करूंगा, ठीक है। सो जेरोंटोलॉजी होता है branch of medical science that deals with disease and problems of specifically to old people, ठीक है। तो जेरोंटोलॉजी जो बूढ़े लोगों की समस्याओं को ट्रीट करता है, दैट इज जेरोंटोलॉजी। जेरियाट्रिशियन जो व्यक्ति स्पेशलिस्ट है इसमें, ठीक है। Gerontology specialist in gerontologist, gerontologist expert हो गया जो इसमें आपका स्पेशलिस्ट है, ठीक है। नेक्स्ट, अब senex, senex मतलब हो जाता है ओल्ड, ठीक है, सेंसेक्स नहीं, senex, senex मतलब होता है ओल्ड। और सेनाइल वर्ड बना इसी से सेनाइल। तो सेनाइल का मतलब होता है ऑफ रिलेटिंग टू एग्जिबिटिंग और कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ओल्ड एज, ठीक है। अब कहने का मतलब होता है जिसे हिंदी में हम कहते हैं सठियाना, ठीक है, अब सठियाना मतलब जो 60 साल के ऊपर का हो गया है और अपने कुछ कैरेक्टर्स को शो कर रहा है। तो of a person having और showing the weakness और disease of old age, specially a loss of mental faculties, यानी कि एक सर्टेन एज के बाद जिसका दिमाग ठीक से काम नहीं करता है और वो अजीब अजीब तरीके का बिहेवियर कर रहा है, कभी किसी को कुछ बोल रहा है, कभी किसी को कुछ बोलता है, कहते हैं ना कि वो सठिया गया, यानी कि उनकी उम्र हो गई है, वो अब, अ, उम्र की वजह से ना चीज़ों को याद रख पाते हैं, ना ठीक तरीके से काम कर पाते हैं, ना ठीक तरीके से उनका दिमाग काम करता है, तो उससे हम कहते हैं सेनाइल। ठीक है, तो सेनाइल आप याद रखेंगे, मतलब हो जाता है आपका सठियाना। <clears throat> ठीक, अब देखो ये तो मीनिंग तब हुआ जब आप उसे ओल्ड एज में कोई सठिया आएगा तो उसके लिए ये हो गया, लेकिन कई लोग उम्र से पहले भी सठिया जाते हैं। ठीक है, मैं कुछ कह नहीं रहा हूं, आप लोग फोटो देख के अपना अंदाजा लगा लीजिए। तो सेनाइल मतलब हो जाता है आपका कि जो व्यक्ति ठीक से काम नहीं कर रहा, ठीक से बिहेव नहीं कर रहा, कुछ भी बोल रहा है, कुछ भी कर रहा है, कुछ भी पहन रहा है, दैट इज कॉल्ड आपका सेनाइल। ठीक है, तो सिनोनिम्स हो जाएंगे doddering, doddery, decrepit, aged, long in the tooth, senescent, failing, declining, infirm, feeble, feeble कमजोर के लिए आता है, अनस्टीडी कमजोर के लिए आता है, इन वंस डॉटेज मतलब काफी उम्र में हो गया है, लूजिंग वंस फैकल्टीज मतलब अपना दिमाग ठीक से नहीं काम करना, इन वन सेकेंड चाइल्डहुड यानी कि वो सेकंड, जैसे दो चाइल्डहुड, एक जो बचपन वाला चाइल्डहुड और बुढ़ापे को भी चाइल्डहुड ही कहा जाता है, कहते हैं ना बूढ़े पे आदमी बच्चा हो जाता है, तो इन वन सेकेंड चाइल्डहुड भी कह सकते हैं। Mentally confused, suffering from Alzheimer, suffering from senile dementia, तो ये सारे इसके रूट वर्ड, वर्ड सिनोनिम्स हो जाते हैं। कुछ मैंने आपको इडियम्स भी बता दिए, ठीक है, ध्यान रखेंगे इनको। सेनेसेंट मतलब हो जाता है senex, senex से वर्ड आ रहा है, मतलब होता है the state of being old, धीरे धीरे ओल्ड होना का प्रोसेस इज कॉल्ड आपका सेनेसेंट। ओल्ड होने के प्रोसेस को हम कहते हैं सेनेसेंट। और इसी से वर्ड बनता है सीनियर। तो सीनियर हमारा एक लैटिन वर्ड है, इसका कंपैरेटिव डिग्री नहीं बनता है। सीनियर हमारा लैटिन वर्ड है, इसका कंपैरेटिव डिग्री नहीं बनेगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। सीनियर का कंपैरेटिव डिग्री नहीं बनेगा, इसके साथ में देन का इस्तेमाल नहीं होगा, टू का इस्तेमाल होगा, और टू के बाद टू चूंकि प्रीपोजिशन है तो इसके बाद में ऑब्जेक्टिव केस आएगा, ठीक है। और चूंकि ये लैटिन वर्ड है, इसका कंपैरेटिव डिग्री नहीं बनता, तो इसके साथ में आप मोर सीनियर भी नहीं लिख सकते हैं कि he is more senior, more भी नहीं लगेगा, ठीक है, वो भी गलत होगा। <clears throat> तो सीनियर अ पर्सन जो आपसे सीनियर है, उम्र में बड़ा है, अ पर्सन जो तुमसे बड़ा है उसे कहेंगे सीनियर आपका, ठीक। अगला वर्ड आता है सीनेट। तो सीनेट हमारे, जैसे हमारे देश में हम पार्लियामेंट कहते हैं, उसी तरीके से यूएस में सीनेट कहा जाता है। एन असेंबली और काउंसिल।
An assembly or council usually possessing high deliberative and legislative functions, उसे हम सीनेट कहते हैं, ठीक है। तो यूएस की जो पार्लियामेंट है उसे सीनेट कहा जाता है। उसको आप उसमें जो आपका मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होता है उसे वहाँ सीनेटर कहते हैं। जैसे अपने यहाँ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कहते हैं, वहाँ सीनेटर कहते हैं, ठीक है। तो ये हमारा आज के Session 9 और 10 कवर हो गया। इसके बाद हम 11 12 करेंगे। सारे सेशंस इस वीडियोस में हमारे कवर होंगे। वीडियोस हमारे फ्री हैं तो इसके लिए आपको चिंता करने की बात नहीं है। पीडीएफ का भी रास्ता मैंने आपको बता दिया आज के पीडीएफ में, आज के video में कैसे आपको एक्सेस करना है। फ्री पीडीएफ आपको ऐप पर मिलेगी, तो ऐप डाउनलोड तो जरूर ही करना है। ऐप नहीं डाउनलोड किया है तो ऐप डाउनलोड कर लो, ठीक है। साथ ही साथ अगर आप कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये प्राइस है, आप CGL 10 कोड यूज़ कर सकते हैं जिससे आपको 10% का इस समय डिस्काउंट मिल जाएगा और उसके बाद आप इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं। एसएससी के साथ साथ अगर किसी भी आप जनरल कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप इसको सब्सक्रिप्शन लेकर ज्वाइन कर सकते हैं। इस कोर्स में आपको रिकॉर्डेड वीडियोस प्रोवाइड किए जाएंगे। कोर्स आपका 15 नवंबर से पहले पहले कंप्लीट हो जाएगा। इस कोर्स में ग्रामर, vocabulary, comprehension सारा पोर्शन कवर किया जाएगा। So rest assured for that. आपको इसमें SSC, CGL, CHSL, cpo, steno हर एग्जाम की तैयारी के लिए आपको इस कोर्स मिल जाएगा, ठीक है। तो इसको जरूर से आप ज्वाइन कर लीजिए। आप वेबसाइट से भी ज्वाइन कर सकते हैं, RBE learning dot com ये वेबसाइट है, यहाँ से आप बाय नाउ पे क्लिक कर सकते हैं और आप यहाँ से परचेज कर, कर सकते हैं। साथ ही साथ फ्री वीडियोस भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। ऐप से आप इसी ऐप कोर्स पे क्लिक करके आप उसमें इंग्लिश वाले सेक्शन में जाके, vocabulary सेक्शन में जाके आप पीडीएफ की एक्सेस कर सकते हैं और वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई सब्सक्राइब कर लो, किस दिन का इंतजार है तुम्हें, ठीक है। <clears throat> अगर आप जॉब डिस्क्रिप्शन के वीडियोस देखना चाहते हैं, टॉपर्स इंटरव्यू, टीयर 4 की तैयारी और बाकी एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं तो आप चैनल की प्लेलिस्ट को एक्सेस कर सकते हैं। ये जो Word power made easy है इसकी भी प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप वहां से ज्वाइन कर लीजिए। मैथ्स का कोर्स आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो प्राइस आपके सामने है, एप्लीकेशन से आप इसे भी परचेज कर सकते हैं, ठीक है। और आप इसी प्रकार आप जीएस का भी कोर्स एक्सेस कर सकते हैं। RBE का एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड किया है तो ऐप डाउनलोड कर लो, क्योंकि पीडीएफ आपको ऐप पर ही मिलेगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लो। अब मिलेंगे हम लोग अगले video में, तब तक के लिए good bye, take care and have a very great day. Thank you so much.